प्रियंका गांधी चुनावी रण में उतरने जा रही है यानि आसान शब्दों में कहीं तो ऐसे में एक बार फिर वाइनाट के जंग दिल्चस होनी चारी है वाइनाट में कॉंग्रिस ने अपनी नए तुरुप के इक्के कातो एलान कर दिया लेकिन अब बारी है बिजेपी की सवाल है कि क्या अभी भी CPI नेता एनी राजा चुनाव मैदान में होंगी या फिर पार्टी की ओड से वाक ओवर मिलेगा या फिर बिजेपी इस सीट पर अपनी किसी महारती को तार कर खेला कर सकती है देखें रिपोर्ट और जानिए चुनाव के बाद कैसे और भी जादा दिल्चस्प होने जा रही है वाइनाट की सियासी जन जब से लोग समझ चुनाओं का रेजल्ट सामने आया है तब से लगातार ये सवाल उठ रहा है कि राइवरेली और वाइनाट सीट पर जिस तरह से कॉंग्रिस के राहूल गांधी को बंपर जीत मिली है उसके बाद वो कौन सी सीट पर बनी रहेंगे राहूल गांधी ने भी असमंज़त जाहिर किया था कि वो नहीं समझ पा रहे हैं कि कि सीट को छोड़े और कहां से सांसत बनी रहें जिसके बाद राहूल गांधी ने कल फैसला ले लिया कि वो राइवरेली को चुनेंगे और वाइनाट सीट को छोड़ देंगे जिसके बाद ये भी साफ कर दिया कि वाइनाट सीट पर प्रियंका गांधी कॉंग्रस की कमान समालते हुए फिर चुनाव लड़ेंगे लेकिन सवाल ये है कि इस बार इस सीट पर प्रियंका गांधी को टकर देने कौन उत्रेगा क्या CPI नेता एनी राजा चुनाव मैदान में होंगे या फिर BJP कोई खेला करेगी ऐसे में एक ऐसी बात भी निकल कर सामने आ रही है जो आपके होशुडा देगी कहा जा रहा है कि BJP कॉंग्रस के इस फैसले का जम कर लाब उठाने की फिराख में है वो जानती है कि जब कॉंग्रस से वाइनाट की आधी जनता नाराज होगी तो उसका फायदा उठाने के लिए इससे बहतर कोई और मौका मिलने वाला नहीं है दरसल वाइनाट से प्रेंका गांधी के चुनाओ लड़ने के फैसले के बार सोशन मेडिया समेथ राजनी तिगल्यानों में चर्चा तेज हो गई है कि सीट से बिजेपी किसे उम्मीद वार बनाएगी चर्चा ये भी है कि बिजेपी तेज तराज नेता स्मृति राणी को वाइनाट सीट से उतार सकती है जो अभी भी अमेठी से हारी है अब भली ही समृति राणी इस बारा मेठी से केल शर्मा के सामने लोगसभा चुनाव हार गई हो लेकिन 2019 में वे कॉंग्रेस के गड़ अमेठी से राउल गांदी को हरा चुकी है वही देश भर में समृति राणी की एक अलग छवी भी बनी हुई है प्रियंका गांधी और इसमृति राणी के जबानी जंग में भी अकसर देखने को मिलती है ऐसे में विजेपी उन्हें इस सीट से उतार कर मुकाबले को दिल्चस्प बना सकती है हाला कि फिर भी विजेपी के लिए वाइनाट की सीट को अपने हक में करना मुश्किल ही रहेगा क्योंकि गांधी परिवार का साउथ से पुराना रिष्टा रहा है इंद्रा गांधी 1978 का उपचनाव करनाटक के चिक मगलूर से जीती थी इसके बाद उनीस सो असी में इंद्रा ने आंद्र के मेडग सीट से जीत हासिल की 1999 में सोनिया गांधी ने भी अपना राजनी तिक करियर दक्षण से किया था वे 1999 में अमेठी और करनाटा के बेलारी सीट से चुनाव लड़ी थी और दोनों सीटों पर जीत हासिल की थी 1999 में जब सोनिया गांधी के बेलारी से डेब्यू करने के बाद सामनी आई थी तब विजेपी ने सीट से सुश्मा स्वराज को टिकर देकर चुनावी मुकाबले को दिर्चस बना दिया था सुश्मा ने सीट पर सोनिया गांधी को कड़ी टकर दी थी हाला कि वे इस चुनाव में हार गई थी अब कुल मिला कर देखा जाए तो उम्मी जताई जा सकती है कि वाइनार्ड में बिजेपी प्रियंका गांधी के टकर में अपनी किसी दमदार महिला नेता को ही उतारे हाल कि वाइनार्ड से राहुल गांधी का सीट छोड़ना जनता को बुरा जरूर लगा होगा ऐसे में बिजेपी जनता को जीतने का प्रियंका गांधी के टकर में किसे उतारती है ये वाग कई देखना दिल्चस्प होगा फिल हाल कि इस खास रिपोर्ट में पैस इतना ही देश भारत के साथ हर खबर आपके साथ आपके हाथ